लॉन्ड्रिंग के मामले में ईडी करेगी पूछताछ। गाजीपुर जेल में अनवर शहजाद से होगी पूछताछ। शर्जील के बयान से जुड़े सवालों पर पूछताछ होगी। दोनों बयानों का मिलान करेगी ईडी की टीम यहाँ पर। तो मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में ईडी यहाँ पर पूछताछ करेगी। इस मामले में यहाँ पर ईडी की पूछताछ होगी। और Money Laundering Case को लेकर लगातार मुख्तार के जो परिवार के सदस्य हैं, उनसे एक एक करके यहाँ पर पूछताछ जारी है। पहले साले से एक पूछताछ हुई, उसके बाद अब दूसरे साले से पूछताछ की जाएगी। लगातार देखिए यहाँ पर जो बयान है वो दर्ज किए जा रहे हैं ईडी की तरफ से। शर्जील से पहले पूछताछ हुई, उसके जो बयान है उसके आधार पर उसके दूसरे भाई यानी कि दूसरे साले से यहाँ पर अब जो है वो पूछताछ करेगी ईडी की टीम। मुख्तार पर यहाँ पर तेईस थानों में देखिए उनसठ केस जो है वो दर्ज है और इसी के साथ बेटर उमर अंसारी पर भी यहाँ पर पांच केस दर्ज है। अफजाल से चल रही पूछताछ और मुख्तार पर शिकंजा, उसकी तस्वीर देखिए आपको हम दिखा रहे हैं। Money Laundering Case में अब मुश्किलें जो है वो मुख्तार के परिवार के और मुख्तार के यहाँ पर बढ़ती जा रही। अब दूसरे साल से जो है वो पूछताछ की जानी है, तो पूरा परिवार जो है वो यहाँ पर कानूनी दायरे में शिकंजे में फंसता नजर आ रहा। तमाम आरोप जो लगे उन आरोपों को लेकर यहाँ पर लगातार जो है वो पूछताछ की जा रही है और इस पूछताछ पूछताछ के जरिए जो मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े तमाम सवाल हैं उनके जवाब यहाँ पर तलाशने की कोशिश। और विकास से प्रयागराज से हमारे सहयोगी जुड़ चुके हैं इसी खबर पर और ज्यादा जानकारी के साथ। विकास, मुख्तार का पूरा परिवार अब ईडी की जांच के दायरे में आ चुका है। आज भी कहा जा रहा है कि दूसरे साले से पूछताछ होनी है। क्या इस पूछताछ को लेकर, कौन कौन से बातों को लेकर ईडी आज पूछेगी यहां पर तमाम सवाल?
देखिए शिवांगी, गाजीपुर जेल में बंद मुख्तार के साले जो हैं उनसे ईडी लगातार पूछताछ करेगी। जो उनके भाई थे आतिफ रजा, उनसे बयान, उनके बयान में इनका नाम सामने आया है और बताया जा रहा है कि जो विकास कंस्ट्रक्शन से जुड़े कई अहम सवाल इनसे पूछ, पूछ, पूछताछ करेगी ईडी की टीम।
जी
लगातार माफिया मुख्तार अंसारी के परिवारीजन को ईडी सम्मन जारी कर लगा एक, एक, एक दूसरे के बाद पूछताछ कर रही है और अभी तक हाल ही में माफिया मुख्तार अंसारी के बड़े भाई से अफजाल अंसारी जो हैं उनसे पूछताछ की थी, उनसे उनके साले से पूछताछ की थी। हालांकि बात की जाए तो चित्रकूट जेल में बंद जो माफिया मुख्तार अंसारी के बेटे अब्बास अंसारी हैं और वहीं बात की जाए तो जो इनके साले आतिफ रजा हैं वो नैनी सेंट्रल जेल में बंद हैं। जी
बिल्कुल। और देखिए यहाँ पर विकास, तमाम सवाल हैं ईडी के जिनके आज जो जवाब लेने की कोशिश करेंगे, लेकिन शर्जील के भी जो अभी तक के बयान हुए उनसे कैसे मिलान, क्या एक ही बात को लेकर, एक ही मामले को लेकर इन दोनों से पूछताछ हो रही है?
देखिए जो इनके शरजील रजा हैं उनके जो बयान हैं उससे ईडी संतोषजनक जवाब नहीं पाई, पाई है। हालांकि उसी को लेकर ईडी ने जो जानकारी जुटाई थी उसमें इनके साले का, जो दूसरे साले का नाम आया है, जो माफिया मुख्तार अंसारी के साले हैं उनका नाम सामने आया, उसी को लेकर जो प्रमाणिक जवाब है उसको लेकर गहन पूछताछ की जाएगी ईडी की टीम। और लगातार माफिया मुख्तार अंसारी के जो परिवारीजन है उनसे ईडी पूछताछ करी। और हालांकि बात की जाए तो जो विकास कंस्ट्रक्शन है जिसमें करोड़ों के लेन देन का मामला था उसी को लेकर ईडी लगातार कई सवाल पूछ रही है और सही जवाब ना देने पर जो माफिया मुख्तार अंसारी के बेटे अब्बास अंसारी थे और उनके साले जो आतिफ रजा थे उनको ईडी ने जिला न्यायालय में पेश करके वहां से जेल भेजा था।
हम्म। हाँ।
हालांकि बात की जाए तो लगातार ईडी की टीम अभी भी जो उनके परिवारीजन है उनको सम्मन जारी कर पूछताछ के लिए बुला रही है। जी।
ठीक है विकास, सब बने रहिए हमारे साथ। तो लगातार मुख्तार पर शिकंजा कसता जा रहा। ज्ञानवापी मामले में हाईकोर्ट में सुनवाई आज हो रही है। पूजा की मांग वाली याचिका का मामला है। हाईकोर्ट में आज याचिका पर सुनवाई होगी। मां श्रृंगार गौरी की पूजा।